थोड़े दिन पहले ही हमने अपनी कम्युनिटी में एक पोल डाला था कि हमें कंपैरिजन वीडियो किन प्रोडक्ट्स के बीच में बनाना चाहिए और मैक्सिमम वोट्स गए हैं truke Buds S1 versus boAt Airdopes 402 पर। So hello everyone, this is Mohit Prithiani and welcome to our channel Mr LazyTech. और जो बाकी सजेशंस भी आए हैं कंपैरिजन के, उन पे भी धीरे धीरे वीडियो आते रहेंगे, उसकी आप टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। और अगर आपको truke Buds S1 और boAt Airdopes 402 की बिल्कुल डिटेल unboxing और reviews पे वीडियो देखना है तो हमारे वीडियो की लिस्ट में आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। सो इन दिस वीडियो सबसे पहले हम चेक करेंगे दोनों के बेसिक डिफरेंसेस, फिर हम कंपेयर करेंगे दोनों की sound quality, bass quality, call quality और gaming एक्सपीरियंस, और धीरे धीरे एंड तक पहुंचते पहुंचते हम डिसाइड कर ही लेंगे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट कौन सा है। So hope you like this one, and if you are new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible so we can make more good stuff for you all. So let's get started. सबसे पहले हम चेक करते हैं दोनों के basic differences. So here you can see comparing the truke Buds S1 with the boAt Airdopes 402, you will be getting Bluetooth version 5.1 with truke Buds S1 and boAt में आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.0 मिलेगा। एंड दोनों में ही आपको IPX4 water and sweat resistant feature मिलेगा एंड दोनों में ही आपको 10 mm के डायनेमिक ड्राइवर्स में मिल जाएंगे एंड दोनों में ही आपको टच कंट्रोल्स फीचर्स भी मिल जाएंगे। एंड truke Buds S1 में आपको instant wake and pair technology नहीं मिलेगी जो कि आपको boAt Airdopes 402 में मिल जाएगी। एंड truke Buds S1 में आपको क्वाड माइक्स मिलने वाले हैं, MEMS mic, दो दो माइक्स आपको दोनों ही earbuds में मिल जाएंगे and it comes with environmental noise cancellation feature, जो कि ये सब चीजें मिसिंग है boAt Airdopes 402 में। एंड truke Buds S1 में आपको डेडिकेटेड game mode भी मिल जाएगा जो कि boAt Airdopes 402 में मिसिंग है। एंड अगर हम बैटरी की बात करेंगे, Buds S1 में आपको अप्रॉक्सीमेटली 8 टू 10 आवर्स का प्ले टाइम मिल जाएगा on a single charge and total आपको अप्रॉक्सीमेटली 72 आवर्स का प्ले टाइम मिल जाएगा overall with charging case. And 402 में आपको अप्रॉक्सीमेटली 3.5 टू 4 आवर्स का प्ले टाइम मिलेगा on a single charge and total आपको अप्रॉक्सीमेटली 16 आवर्स का प्ले टाइम मिल जाएगा overall with charging case. And truke Buds S1 का प्राइस है approximately 1500 rupees and boAt Airdopes 402 का प्राइस है approximately 1800 rupees. So these were the basic differences between both the earbuds. और देखा जाए प्राइसिंग के हिसाब से साफ साफ आपको ज़्यादा स्पेसिफिकेशंस, बेटर स्पेसिफिकेशंस मिल रहे हैं truke Buds S1 में as compare to boAt Airdopes 402। boAt Airdopes 402 specific मामले कहीं भी स्टैंड नहीं कर रहा है, देखा जाए प्राइसिंग भी ज़्यादा है और कम प्राइसिंग में आपको Buds S1 में बहुत सारे अच्छे खासे प्रॉपर डेडिकेटेड स्पेसिफिकेशंस मिल रहे हैं। एंड अगर हम बात करेंगे अब लुक एंड फील की, तो truke Buds S1 में आपको अच्छा खासा बल्कि सा earbuds का केस मिल जाएगा, प्लास्टिक मटेरियल अच्छा खासा यूज किया गया है। प्लस पॉइंट ये है इसमें आपको स्लाइडर का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि ऐसे इस प्राइसिंग में आपको earbuds में नहीं मिलने वाला है और अच्छा खासा लुक एंड फील दिया गया है। हो सकता है थोड़ा बहुत बल्कि है बट इसको आप पॉकेट में आराम से कैरी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड boAt Airdopes 402 की बात करें, इसमें भी आपको थोड़ा सा बल्कि सा earbuds का केस मिल जाएगा बट वो भी पॉकेट फ्रेंडली है, बट earbuds का केस ज़्यादा लुक एंड फील में बेटर है truke Buds S1 का एज कंपेयर टू 402। साफ साफ बात है, अगर आपको स्लाइडर का ऑप्शन मिल रहा है तो ज़्यादा कूल लगता है, ज़्यादा दिखने में Buds S1 ज़्यादा बेटर है केस के मामले में भी।
एंड अगर हम बात करेंगे earbuds की, तो truke Buds S1 में आपको बिल्कुल छोटे से स्टेम शेप के अच्छी खासी क्वालिटी के earbuds मिल जाएंगे। कानों में बिल्कुल प्रॉपरली फिट होते हैं। अगर आप प्रॉपर ईयर कप्स लगाएंगे तो गिरने के बिल्कुल चांसेस नहीं है। आपको अच्छा खासा सिक्योर फिट के साथ पैसिव नॉइस कैंसिलेशन फीचर भी प्रोवाइड कर देंगे। काफी छोटे से कॉम्पैक्ट से अच्छे खासे प्लास्टिक मटेरियल आपको truke Buds S1 में मिल जाएगा। बात करेंगे 402 के earbuds की, इसमें भी आपको स्टेम शेप के थोड़े से बड़े, आपको कंपैरेटिवली truke Buds S1 से आपको बड़े earbuds मिलने वाले हैं। एंड ये भी कानों में अच्छे से फिट हो जाएंगे। अगर आप प्रॉपर ईयर कप्स लगाएंगे तो आपको सिक्योर फिट प्रोवाइड कर देंगे। एंड लुक एंड फील दोनों का ही हालांकि देखा जाए अच्छा है, वहाँ पर डिपेंड करता है आपको थोड़े छोटे साइज के earbuds चाहिए स्टेम शेप के कि थोड़े बड़े साइज के। एंड दोनों में ही आपको टच कंट्रोल्स मिल जाएंगे। You can play, pause, answer call, reject call, next track, previous track, activate the voice assistant feature, सब आप कर सकते हैं दोनों ही earbuds में, except the volume part. Volume आपको दोनों में ही नहीं मिलने वाली, वॉल्यूम आपको दोनों में ही मोबाइल के थ्रू ही कंट्रोल करनी पड़ेगी। एंड अगर हम बात करेंगे प्लस पॉइंट की truke Buds S1 की, इसमें आपको डेडिकेटेड game mode मिल जाएगा। पंद्रह सौ रुपए के प्राइसिंग के हिसाब से इसमें आपको डेडिकेटेड game mode मिल रहा है, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है, जो कि आपको boAt Airdopes 402 में मिसिंग है। gaming एक्सपीरियंस की बात करेंगे, साफ साफ आपको बेटर gaming एक्सपीरियंस मिलेगा truke Buds S1 में एज कंपेयर टू 402। Buds S1 में आपको अप्रॉक्सीमेटली 35 से 50 मिली सेकंड्स के बीच में लैग फील हो सकता है, जो कि ठीक ठाक लैग माना जाता है, ज़्यादा लैग नहीं माना जाता है। अगर आप डेडिकेटेड gaming भी करते हैं, gaming के लिए साफ साफ Buds S1 ज़्यादा बेटर है एज कंपेयर टू 402। 402 में आपको थोड़ी बहुत ज़्यादा लेटेंसी मिलेगी as compare to truke S1। And अगर हम बात करेंगे main sound quality, bass quality और कॉल क्वालिटी की, हालांकि देखा जाए दोनों में आपको टेन एम एम के डायनेमिक ड्राइवर्स मिलने वाले हैं, बट आपको ज़्यादा लाउडनेस मिलेगी 402 में। truke S1 में भी अच्छी खासी लाउडनेस है, बहुत ज़्यादा लाउडनेस नहीं है, बट फुल वॉल्यूम पे अगर आप सुनेंगे तो बिना किसी डिस्टॉर्शन के आप music एक्सपीरियंस एंजॉय कर पाएंगे। अगर आपको थोड़ी बहुत लाउडनेस चाहिए तो आप 402 कंसिडर कर सकते हैं, बट आपको थोड़ा बहुत इनहेंस music एक्सपीरियंस चाहिए, ज़्यादा लाउडनेस नहीं चाहिए, आपको क्लैरिटी ज़्यादा चाहिए, तो Buds S1 मेरे को हल्के फुल्के बेटर लगे एज कंपेयर टू 402। 402 ऐसा नहीं है कि music एक्सपीरियंस में आपको गंदा मिलने वाला है या बेकार मिलने वाला है, अच्छा खासा मिल जाएगा, बट फिर भी आपको थोड़ा बहुत मुझे एनहेंसमेंट लगी music एक्सपीरियंस में Buds S1 में एज कंपेयर टू 402। बात करेंगे bass की, bass में आपको दोनों अच्छे खासे bass इफेक्ट्स मिल जाएंगे, बट इसमें भी Buds S1 में आपको ज़्यादा bass इफेक्ट्स मिलेंगे एज कंपेयर टू 402। अगर आपको कानों में अच्छा खासा गूंजता हुआ bass इफेक्ट्स चाहिए तो डेफिनेटली आप Buds S1 को कंसिडर कर सकते हैं। 402 में भी अच्छा खासा डिसेंट पावरफुल है, बट आपको ज़्यादा bass गूंजता हुआ bass, थोड़ी बहुत हल्की फुल्की धमधम वाली फीलिंग ज़्यादा मिलेगी Buds S1 में एज कंपेयर टू 402। बात करेंगे calling की, साफ साफ इसमें आपको मिलने वाला है truke S1 में कॉर्ड माइक्स मिल जाएंगे आपको, M E M S mics मिलने वाले हैं, आपको बेटर calling एक्सपीरियंस मिलेगा S1 में एज कंपेयर टू 402। 402 में भी डिसेंट calling है, आउटडोर कंडीशन में हो सकता है आपको थोड़ी बहुत दिक्कत फेस हो, बट आउटडोर कंडीशन के लिए Buds S1 ज़्यादा बेटर है। हाँ, सामने वाला आपको 80% सुन पाएगा, 20% उसको बैकग्राउंड नॉइज आएगी, बट इंडोर आउटडोर कंडीशन में calling के लिए परफेक्ट है S1 as compare to 402। So simply मैंने इतनी सारी आपको चीज़ें बता दी। हर मामले में देखा जाए Buds S1 आगे है एज कंपेयर टू 402। इस टाइमिंग पे अगर आप एक नए ब्रांड की तरफ जाना चाहते हैं, हालांकि इसमें आपको 6 मंथ्स की वारंटी मिलने वाली है, थोड़ी बहुत मुझे डिसअपॉइंटमेंट लगी अगर अप्रॉक्सीमेटली आपको एक साल की वारंटी मिलती तो ज़्यादा बेटर रहता। बोट में आपको एक साल की वारंटी मिलने वाली है और इसमें आपको थोड़ा बहुत बड़ा केस मिलने वाला है as compare to 402, but slider का ऑप्शन मिल जाएगा और ज़्यादा बैटरी बैकअप आपको उसमें मिल जाएगा। S1 में अच्छी खासी आपको बैटरी मिल जाएगी एज कंपेयर टू 402। हर मामले में, प्राइसिंग के मामले में भी, स्पेसिफिकेशन के मामले में भी, music, bass और calling और gaming के मामले में भी Buds S1 आगे है एज कंपेयर टू 402। अब इतना बोलने के बाद भी अगर आप मुझसे पूछोगे which one to opt for, तो भाई सिंपल सी बात है, अगर आप एक नए ब्रांड को बिल्कुल ट्राई करना चाहते हैं, 1500 रुपये के हिसाब से बहुत ही अच्छा खासा वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट लग रहा है। मैं इसको अप्रॉक्सीमेटली 2 हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ, मुझे ऐसा कोई इशू फेस नहीं हुई truke S1 में। अगर आपको बोट ब्रांडिंग की तरफ जाना ही जाना है, 402 काफ़ी अच्छा खासा ऑप्शन है। एक साल हो गया, डेढ़ साल हो गया उसको भी मार्केट में लॉन्च हुए, लेकिन अभी भी एक अच्छा खासा ऑप्शन है अगर आपको बोट ब्रांडिंग की तरफ जाना है। बट हर मामले में अगर आपको एक बेटर एक्सपीरियंस चाहिए तो S1 को आप ट्राई कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने दोनों के ही लिंक डिस्क्रिप्शन पार्ट में दे दी, वहाँ पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। एंड अगर इतना कंपेरिजन करने के बाद भी कोई दिक्कत है आपको, बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will try my best to help you out with that. So this was all about the comparison between the boAt Airdopes 402 with the truke Buds S1 True Wireless Earbuds. Hope you like this one, and as I told you, if you are new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible so we can make more good stuff for you all. So thank you for watching this one and see you in the next video. Thank you.